क्या आपको बता हैं एक लड़की ने कोरोना वैक्सीन लगवाया और लगवाने के बाद ही उसे करोनों की लोटरी लग गई जी हाँ ये बिल्कुल सही बात है कोरोना वाइरस से बचने के लिए पूरी दुनिया के देशों में वैक्सीन की प्रक्रिया तेजी से चल रही है कुछ जगों पर आम जनता को वैक्सीन के बतले लुभाओं ने ओफर भी दिये जा रहे आप वैक्सीन लगवा लिजा और आप जीच सकते हैं ये ओफर ऐसे में ही ऑस्टेलिया की एक लड़की कोफिड वैक्सीन लगवा कर करोन पती बन गई जौन जू नाम की इस लड़की को कोरोना वैक्सीन की दोनों डोज लगवाने के बाद करोनों रुपए मिले तो आई ये जानती कि आखिर पूरा मामला है क्या पूरोना वैक्सीन ही हो तो लोगों की सुरक्षा के लिए उन्हें लगाई जाती है फिर उन्हें सरकार को इस बात के लिए लोगों को कन्वेंस करने में वक्त लग जाता है कि ये वाकाई उनके फाइदे के लिए सरकारों की तरफ से अपनी जनता के लिए वैक्सिनेशन के बतले तमाम ओफर भी दिये जा रहा है एक ऐसे ही ओफर का फाइदा उठा कर ऑस्टेलिया की जौन जू एक वैक्सीन के बतले करोण पती बन गई है जी हाँ बिल्कुल सही सुना अपने जौन जू को ये नाम मिलियन डॉलर वैक्स कैम्पेन की तहट मिला है इस ओफर के जरिये औस्टेलिया के 30 लाख लोगों को वैक्सिन लेने के बतले जैक्पॉट जीतने का मौका दिया गया था जौन को खुद भी पता था कि एक वैक्सिनेशन की वज़ा से वो देखते ही देखते करोण पती बन जाएगी 25 साल की जौन जू ऑस्टेलिया की एक सामानी नागरिकों मेंसे ही है जिन्होंने कोरोना का टीका लगवाने के लिए रेस्टेशन करवाया था उनका नाम लेकी ड्रॉ में आ गया और उनके हाथ करीब साड़े साथ करोण की लोटरी लगी सरकारी लेकी ड्रॉ में करीब 30 लाख लोग शामिल हुए थे हाला कि जौन को इस बात का बिलकुल भी अंदाज़ा नहीं था कि उनकी किस्मत में करोणों की लोटरी आने वाली है लोटरी के लिए आई पहली कॉल उन्होंने उठाई भी नहीं थी बाद में उन्हें पता चला कि वो जैकपॉट जीट चुकी है लोटरी का पैसा सिर्फ औस्टेलिया सरकार ही नहीं बलकि समात सेवियों और चेरिटेबल संस्थाओं ने मिलकर दिया है इस कैमपियन को आस्टेलिया के कोरोना वैक्सिनेशन ड्राइव में काफी अच्छा रेस्पॉंस मिले है अगर यह हमारे भारत में भी हो जाए तो कितिनी अच्छी बात है क्या आपको बदा है हमारे भारत में 100 करोन लोगों ने वैक्सिनेशन की प्रक्रिया को पूरा कर लिया है जाते जाते इस चैनल को सब्सक्राइब भी करते जाईए ताकि हम आप से फिर दुबारा मिल सकें तैंक यू